सीरियस अगर आप हो तो आप आना, और मैं आपको गारंटी दूंगा इस बात का कि आपका विद इन ट्वेंटी डेज में कंप्लीट करवा कर रहूंगा। और वो कि आपको सिर्फ और सिर्फ अगला बीस दिन अच्छे से पढ़ाई करना है मेरे साथ, और आपका कंप्लीट History और Geography साफ हो जाएगा। सिमिलैरिटी आएगा, उसके बाद एप्लीकेशन में ट्राई करूंगा क्योंकि एप्लीकेशन से बहुत सारे स्टूडेंट्स को डर लगता है। Hello my dear students, hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। आज जो मैं ये वीडियो लेकर आया हूं वो आप लोगों के लिए बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि आपको सिर्फ और सिर्फ अगला बीस दिन अच्छे से पढ़ाई करना है मेरे साथ, और आपका कंप्लीट History और Geography साफ हो जाएगा। साफ इन the sense कि पूरा का पूरा syllabus within twenty days, history का भी एंड Geography का भी सारा कंप्लीट, ठीक है। और बहुत सारा कुछ है, अभी पूरा का पूरा डिटेल मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। सिर्फ स्टार्टिंग में मैं सिर्फ इतना ही आपको बता दूं कि आपको सिर्फ अगला बीस दिन, यानी अगर आप कल से स्टार्ट कर रहे हो, अगर आप आज से स्टार्ट कर रहे हो, तो आप अगला बीस दिन के लिए कैलेंडर सेट कर लो कि अगले बीस दिन के बाद मेरा History भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा और मेरा Geography भी कंप्लीट हो जाएगा। और कंप्लीट इन द सेंस के टोटल कंप्लीट, that means के you will get more than ninety marks अगर आपने ये पूरा का पूरा कोर्स जो मैं अभी बताने वाला हूं आपको उसको अच्छे से फॉलो किया तो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज जो भी यहाँ पे है वो according to new syllabus of Madhyamik 2021 है, यानी कि जो नया सिलेबस लॉन्च हुआ है उसके अकॉर्डिंग में पूरा का पूरा जो मैंने यहाँ पे तैयार किया है ये सारा कुछ, ठीक है। बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है, बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है। आप लोगों ने लगभग कितने दिनों से ये कमेंट करते आ रहे हो कि भैया History भैया Geography, भैया History भैया Geography, तो आज आपके भैया History और Geography दोनों लेकर आए हैं और ऐसे तरीके से लेकर आए हैं कि I think so कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी हो रहा होगा कि सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी डेज और पूरा का पूरा History और Geography कंप्लीट। और ये मैं कहीं पे आपको लिख कर दे सकता हूं कि ये चीज़ कंप्लीट मैं करवा के रहूंगा आपका सिर्फ और सिर्फ बीस दिन में। बस मैं जैसा जैसा आपको बोलूंगा वो सारा कुछ आपको यहाँ पे फॉलो करना है और कुछ नहीं, ठीक है। और बाकी ये मैंने आपको बता दिया कि ये सारा का सारा according to new syllabus of Madhyamik 2021 है, कि जो नया सिलेबस आया है उसके अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो सबसे पहले स्लाइड पे बढ़ते हैं हम लोग और सबसे पहले स्लाइड में बात करते हैं कि किस तरीके से हम लोग Geography और History को 20 डेज में कंप्लीट करेंगे और क्या ये मुमकिन है, और अगर मुमकिन है तो हमको इसके लिए क्या-क्या चाहिए होगा जिससे कि हम लोग ये कंप्लीट कर पाएंगे, राइट। तो यहाँ पे हम लोग एक एक करके स्टेप बाय स्टेप बात करते हैं कि हम लोगों को क्या-क्या चीज़ चाहिए होगा ताकि हम लोग ये पूरा का पूरा चीज़ जो है वो सिर्फ और सिर्फ बीस दिन में कंप्लीट कर पाए। तो सबसे पहला चीज़ ये है कि भैया हम लोगों को जो है वो लेक्चर्स चाहिए होगा, लेक्चर वीडियोज, ठीक है। यानी कि ईच एंड एवरी चैप्टर जो कि नए सिलेबस में इंक्लूडेड है, Madhyamik 2021 के अकॉर्डिंग जो सिलेबस है उसका each and every video lecture मेरे को चाहिए होगा, वो भी बेस्ट क्वालिटी का लेक्चर चाहिए होगा डिटेल्ड में, ताकि सारा कुछ एक एक चीज अच्छे से समझ में आ जाए। ये आपको चाहिए, वेरी गुड।
और क्या चाहिए आपको? आपको चाहिए कि ये लेक्चर तो मैंने देख लिया भैया, बट इस लेक्चर को देखने के बाद भी वो कॉन्फिडेंस मेरे अंदर नहीं आ पाएगा। तो वो कॉन्फिडेंस कैसे आएगा आपके पास? वो कॉन्फिडेंस आपके पास आएगा टेस्ट देने के बाद। यानी कि आपने एक चैप्टर कंप्लीट किया, उसके बाद आपको उसका टेस्ट देना है। और टेस्ट किस तरीके से देना है? टेस्ट देना है आपको बेस्ट क्वेश्चंस उठाकर, यानी कि जो पिछले साल में पूछा गया था, जो टेस्ट पेपर्स में आता है, वैसा वैसा क्वेश्चन आपको करना है। ये आपका एक और तरीका है। यानी कि बेसिकली मैं आपको बता रहा हूँ स्टेप्स, क्या क्या स्टेप्स आपको लग सकता है ये ट्वेंटी डेज में कंप्लीट करने के लिए। और स्टेप आगे क्या लगेगा भैया, तो आपको चाहिए होगा एक प्रॉपर नोट्स, बेस्ट नोट्स, क्योंकि आपको 20 दिन में कंप्लीट करना है। दैट मीन्स कि अब आपको बैठकर खुद से नोट्स बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे मैं 20 दिन में कंप्लीट करने की बात कर रहा हूँ, राइट। तो आपको पूरा का पूरा नोट्स जो है वो एकदम बेस्ट क्वालिटी नोट, ऐसा नोट्स जो आपको पढ़ने का दिल करेगा, वैसा नोट्स चाहिए होगा, ठीक है। और क्या चाहिए होगा भैया, यहाँ तक तो लगभग लगभग हमारा सारा कुछ कंप्लीट हो गया है। दैट मीन्स कि अगर इतना हम लोगों को मिल गया तो ऑफकोर्स ये बात है कि हम लोग कंप्लीट कर लेंगे 20 दिन के अंदर ही, ठीक है, सारा कुछ। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मिसिंग है, और वो चीज़ क्या है? वो चीज़ है डाउट। अगर आपको ये सारा कुछ करने के बाद एक्स्ट्रा डाउट्स आता है तो उसको भी तो सॉल्व करना होगा। दैट मीन्स कि अगर ये चार चीज़ आपको मिल जाए, प्रॉपर लेक्चर मिल जाए अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस, आपको पूरा का पूरा टेस्ट सीरीज मिल जाए, ठीक है, वो भी पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, true false, MCQ, fill in the blanks type, और आपको नोट्स मिल जाए एकदम प्रॉपर नोट्स, ऐसा नोट्स जो आप कल एग्जाम है आज एक बार रिवाइज कर लो, काम तमाम हो गया, ऐसा नोट्स ये चाहिए होगा आपको। और क्या चाहिए होगा आपको? आपको चाहिए होगा कि अगर मेरे को ये सारा कुछ करने के बावजूद भी कुछ डाउट आता है तो वो डाउट भी तो हमको सॉल्व करना होगा ना भैया, बिल्कुल आपको सॉल्व करना होगा, और आपको मतलब ये भी चाहिए होगा। तो ये सारा कुछ आपको चाहिए इस चीज को करने के लिए 20 दिन में, ठीक है। एकदम माइंड में ये चीज सेट कर लो कि अगले 20 दिन के अंदर अंदर ये चीज करके दिखाना है, दैट्स इट, ठीक है, ये चीज करके दिखाना है किसी भी तरीके से। अब ये चारों चीज चाहिए होगा कि भैया बताइए कि ये चारा, चारों चीज, चारा नहीं बल्कि चारों, तो ये चारों चीज जो है वो मिलेगा कहाँ, ठीक है। तो ये चारों चीज आपको मिलेगा कहाँ, वो मैं इस जगह पे आपको बताऊंगा। दैट मीन्स कि how you will get these all things, ठीक है। तो ये सारा कुछ आपको कहाँ से मिलेगा? ऑफकोर्स सी बात है आप लोगों को ये सारा का सारा कुछ मिलेगा ConceptEra डॉट इन। और मैं कोई ये नहीं बता रहा हूं आपको कि यहाँ पे आपका ब्लॉग लिखा हुआ उसको पढ़ लेना या ये वो, वो सारा कुछ नहीं भाई, ये पूरा का पूरा कंप्लीटली डिफरेंट है, ठीक है। पिछले 25 दिनों से या फिर आप कह लो कि पिछले 20 दिनों से, ठीक है, कोर्स तो मैं बहुत पहले से रेडी कर रहा हूं, बट पिछले 20 दिनों से मैं वेबसाइट को डेवलप करने में लगा हुआ था ताकि ये कोर्स आप इजीली आराम से वेबसाइट पे बैठकर बिना एड्स का, बिना किसी चीज का, एक अपना डैशबोर्ड के साथ, एक अपना पर्सनल अकाउंट के साथ आराम से आप बैठ के पूरा का पूरा कोर्स वहां से अटेंड कर सको, ठीक है। आपका पर्सनल अकाउंट होगा वहां पे, सारा कुछ होगा, ठीक है। तो मिलेगा कहाँ? मिलेगा ऑफकोर्स ही बात है ConceptEra डॉट इन पे मिलेगा। कैसे मिलेगा, किस तरीके से मिलेगा, वो सारा कुछ मैं अभी आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो अभी अगर आप जाओगे वेबसाइट पे, जो कि अभी बिल्कुल भी आपको जाना नहीं है क्योंकि अभी आपको मेरी पूरी बात सुननी है, ठीक है, तो वहां जाओगे तो आप देखोगे कि वहां पे एक नया चीज ऐड हो गया है और वो चीज क्या है, वो है my account और यहाँ पे कोर्सेस, ठीक है। ये सिर्फ आपको फ्रंट पेज पे दिख रहा है कि ये दो चीज ऐड हुआ है, लेकिन बहुत सारा चीज ऐड हुआ है। जब आप ये कोर्स स्टार्ट करोगे तब आपको एक एक चीज पता चलेगा, ठीक है। आपके कोर्स के लिए एक अलग से पूरा सेपरेट जगह बना हुआ है जहां पे आप कोर्स आराम से अपना अटेंड करोगे। वहां पे आपको हर वक्त ये पता चलेगा कि कितना परसेंट मैंने सिलेबस कंप्लीट किया है, दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, कितना परसेंट मैंने सिलेबस कंप्लीट किया है। मैंने क्विज दिया है तो उसमें कौन कौन सा गलत आंसर दिया है, कौन कौन सा सही आंसर दिया है, कितना परसेंटेज मेरा मार्क्स आया है, ये आपको वहां पता चलेगा। आपको नेक्स्ट अटेम्प्ट करने का अगर दिल करे तो आप नेक्स्ट अटेम्प्ट करो, एक बार अच्छे से फिर से तैयारी करो और वापस से अटेम्प्ट करो और उसके बाद देखो कि अब कितना मार्क्स आता है आपका, ठीक है। ये सारा कुछ आपको मिलेगा। और ये आप देख रहे हैं यहाँ पे कोर्सेज का पोर्शन, तो ये दो पोर्शन जो है वो नया मैंने ऐड किया है आज ही, थोड़ी देर पहले ही मैंने ये चीज़ ऐड किया है, my account और ये कोर्सेज वाला पोर्शन, ठीक है। तो ये दो पोर्शन आपको कहाँ मिलेगा, ये दो पोर्शन आपको मिलेगा फ्रंट पेज पे, ठीक है। अदरवाइज अगर आप किसी और पेज पे हैं तो जस्ट इस जगह पे क्लिक कीजिएगा, मेन्यू वाले आइकन पे आप क्लिक कीजिएगा तो आपको वहां पे दिख जाएगा my account का पेज, ठीक है। वहां पे आपको my account का ऑप्शन दिखेगा, my account पे क्लिक कीजिएगा तो आप my account page पे चले जाइएगा, ठीक है। बाय the way ये मैं आपको अभी एक्सप्लेन करूंगा प्रोसेस के थ्रू, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना, आपको टोटल चीज मैं अभी आप, आपको बताऊंगा, ठीक है। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। तो ये तो मैंने अभी आपको सिर्फ एक रफली ओवरव्यू मैं दे रहा हूं कि कैसे कैसे क्या होगा, बट वेबसाइट पे जाके मैं आपको सारा कुछ एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। ओके, तो ये आपको समझ आ गया कि ये सारा कुछ आपको कैसे मिलेगा। नाउ इस चीज को मिलने का जो स्टेप है वो क्या है, यानी कि क्या स्टेप है जिससे कि आप इस कोर्स में इनरोल कर सकते हो, ठीक है। ये तो सवाल बिल्कुल जायज है कि सर हम लोग कोर्स में इनरोल कैसे करेंगे, तो स्टेप्स क्या है कोर्स में इनरोल करने का। स्टेप नंबर वन ये है कि आपको सबसे पहले तो वो जो कोर्स आइकन यहाँ पे दिख रहा था, इस जगह पे जो आपको कोर्स आइकन दिख रहा था, ठीक है, उस कोर्स आइकन पे आपको क्लिक करना है। ये आपका पहला स्टेप है। आपने कोर्स आइकन पे जैसे ही क्लिक किया उसके बाद आपको जाना है सेकंड स्टेप पे, और सेकंड स्टेप आपका ये होगा कि आप अपना एक कोर्स को चूज करोगे। That means कि आपका यहाँ पे History के लिए अलग कोर्स रहेगा। That means कि अगर मैं यहाँ आपको आऊँ तो History के लिए अलग कोर्स रहेगा और Geography के लिए अलग कोर्स रहेगा, वो आपको थोड़ी देर में दिख जाएगा, बस एक दो मिनट की बात है, ठीक है। तो आपको अगर सिर्फ History में अगर आप कमजोर हैं तो आप History के कोर्स को इनरोल कीजिए, अगर आप सिर्फ Geography में कमजोर हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ Geography का कोर्स को इनरोल कीजिए, ठीक है। तो अगर आप History का सिर्फ और सिर्फ कोर्स इनरोल करते हो तो विद इन टेन डेज, सिर्फ और सिर्फ दस दिन के अंदर पूरा का पूरा History आपका कंप्लीट हो जाएगा, with proper notes, with proper test, सारा कुछ। बात समझ आ रही है? Yes sir, okay. आगे स्टेप नंबर थ्री में क्या करना है हमें? स्टेप नंबर थ्री में simply fill up the details. आप जैसे ही ये चूज करोगे कोर्स को, और कोर्स को चूज करने के बाद वहां पे ऐड टू कार्ट का ऑप्शन आएगा। नहीं समझ आ रहा है कोई टेंशन नहीं, अभी वेबसाइट पे जाएंगे सारा कुछ हम लोग डेमो देख लेंगे। ऐड टू कार्ट पे आप क्लिक करोगे, वहां पे आपसे डिटेल पूछेगा, आपका नाम, आपका ईमेल नंबर, आपका फोन नंबर, वो सारा कुछ आपको बताना है, ठीक है। आप वहां पे जो जो डिटेल आपसे पूछेगा वो डिटेल आपको दे, मतलब दे देना है वहां पे।
डिटेल देने के बाद आपको जाना है स्टेप नंबर फोर में, और स्टेप नंबर फोर क्या होगा, पे द रिक्वायर्ड फी। क्या बात कर रहे हो भैया, <laughs> ये, ये जो आपने कोर्स लॉन्च किया है इसके लिए फ़ी भी लगेगा क्या? हाँ बिल्कुल फ़ी लगेगा, बट फ़ी इतना ज़्यादा मिनिमम है कि आप आराम से उसको अफोर्ड कर पाओगे। बहुत ज़्यादा मिनिमम, बहुत सोचने के बाद, सारे चीज़ों को देखने के बाद मैंने ये कोर्स का फ़ी डिसाइड किया है, ठीक है। बात समझ आ रही है आपको? ओके, तो फी जो है वो बहुत ज़्यादा मिनिमम है, मैं आपको बताऊंगा भी, और साथ ही साथ आपको मैं कूपन कोड वगैरह भी बताऊंगा क्या करना है जिससे कि और एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको वहाँ पे मिल सके। ओके, अब ये फ़ी लेना क्यों ज़रूरी है भैया? फ़ी देखो, मैं भी चाह रहा हूँ कि मैं भी फ्री में दूं, बट इतना सारा कुछ मेरे को वहाँ पे डेवलप करना पड़ा, इतना सारा खर्चा हुआ कि आप बिलीव नहीं करोगे। मैं जितना आपसे लूँगा नहीं उससे ज़्यादा मेरा वहाँ पे खर्च हो चुका है पूरा चीज़ बनाने बनाने में अंदर में वेबसाइट में, ठीक है। इसलिए ताकि आप एक प्रॉपर तरीके से आराम से बिना कोई डिस्ट्रैक्शन के सारा कुछ वहां पे कर पाओ, ठीक है। और with proper support, proper guidance सारा कुछ आपको वहां पे मिलेगा। तो चार स्टेप आपने यहाँ पे देखा। स्टेप वन में आपको कोर्स आइकन पे क्लिक करना है, स्टेप टू में आपको सिंपली ऐड टू कार्ट पे क्लिक करना है कोई भी एक कोर्स को, और स्टेप थ्री में fill in the fill up the details, यानी कि जो भी डिटेल वहां मांगेगा वो, और उसके बाद जो रिक्वायर्ड फी है वो फी भरना है। नाउ बात करते हैं कि भैया फी कितना है, ठीक है, कोर्स प्राइस क्या है आखिरकार ये बताइए। तो कोर्स प्राइस जो है वो बेसिकली आपका, अगर आप कोई सिंगल कोर्स परचेस कर रहे हो, लेट से कि आपने Geography का कोर्स परचेस करना है या फिर आपको अगर History का कोर्स परचेज कर, परचेस करना है, तो आपको वहां पे सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पे करना है। यानी कि आपने फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ पे किया और आपका Geography जो है वो या फिर History, आपने दोनों में से कोई भी एक अगर लिया, यहाँ पे सिंगल कोर्स मैंने लिख दिया है, तो आपको वहां पे फिफ्टीन हंड्रेड पे करना है और बस हो गया। और आप आराम से पूरा का पूरा syllabus विद इन टेन डेज में कंप्लीट कर सकते हो। बट भैया मेरे को तो ये फिफ्टीन हंड्रेड ज़्यादा लग रहा है, इतना ज़्यादा तो मैं नहीं दे पाऊंगा भैया आपको, क्योंकि अभी कंडीशन बहुत ज़्यादा तो ख़राब है, बट मैं ये फिफ्टीन हंड्रेड तो अभी नहीं दे पाऊंगा। दैट मीन्स कि कुछ ना कुछ यहाँ पे करना पड़ेगा, राइट। तो ये कुछ ना कुछ जो मैंने किया है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा कुछ कर दिया है, और वो क्या है वो आप यहाँ देखो, ठीक है। तो पहले तीन दिन के लिए, यानी कि आज, कल एंड परसों, अगर ये पहले तीन दिन में आप इनरोल करते हो कोर्स में, तो आपको सिर्फ और सिर्फ सेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ वहाँ पे पे करना है और आप कोर्स को इनरोल कर लो, और वो कोर्स आपके लिए तब तक अवेलेबल रहेगा जब तक के एग्जाम हो नहीं जाता। कभी भी जाओ, कभी भी जाकर वहां से नोट्स डाउनलोड करो, देखो, और जब तक एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आप आराम से वहां पे जाके वीडियोस देख के अपना रिवीजन करते रहो, ठीक है। तो दैट मीन्स कि अगर सिंगल कोर्स आप अगर खरीदते हो तो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज आपको देना होगा, बट अगर विद इन थ्री डेज यानी कि आज, कल या परसों, इन तीनों दिन के बीच में अगर आप खरीदते हो, बाई करते हो, तो आपको सिर्फ और सिर्फ सेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज पे करना है, दैट्स इट. यानी कि आपका, आप खुद ही जोड़ लो कि क्या डिस्काउंट हुआ है यहाँ पे, ठीक है। ओके भैया, ये तो आपने बताया सिंगल कोर्स के लिए। क्या अगर हम लोग में से कोई अगर चाहे कि मैं History भी लेना चाहता हूँ और Geography भी लेना चाहता हूँ, तो क्या उसके लिए कुछ और बड़ा है? तो बिल्कुल उसके लिए भी बहुत बड़ा है। वो क्या है, अगर आप History और Geography दोनों को बाई करते हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ थ्री थाउजेंड पे करना होगा और आपको दोनों का दोनों कोर्स मिल जाएगा, History भी एंड साथ ही साथ Geography भी, ठीक है।
और दोनों मिलाकर विद इन ट्वेंटी डेज पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा विद इन प्रॉपर गाइड के साथ। और बीच में जितना भी अपडेट आता रहेगा, ऐसा नहीं कि अभी आपने जो कोर्स इनरोल किया है उसमें जो भी मैंने लेक्चर्स डाला है सिर्फ और सिर्फ वही रहेगा, ऐसा नहीं, बीच बीच में वो अपडेट होता रहेगा। यानी कल को अगर कोई अपडेट आया है गवर्नमेंट की तरफ से तो उसमें वो अपडेट आपको मिलेगा, ठीक है। अगर कल को कोई चीज़ आया है तो वो मिलेगा। Geography के लिए स्पेशल मैप पॉइंटिंग के लिए पूरा अलग से आपको वीडियो मिलेगा, सारा कुछ है। बट यहाँ पे प्राइस अगेन आपके लिए I think so थोड़ा सा ज़्यादा हो जा रहा है। That means कि यहाँ पे भी कुछ भैया को हिसाब बैठाना होगा। वो हिसाब क्या है? वो हिसाब है कि आपको ये दोनों कोर्स अगर विद इन थ्री डेज यानी कि आज, कल और परसों के बीच में बाई करते हो तो सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना है। और History प्लस Geography दोनों कोर्स आपका और विद इन ट्वेंटी डेज दोनों कोर्स आपका कंप्लीट, और दोनों कोर्स का नोट्स, क्वीज और जितना भी मटेरियल है वो सारा का सारा आप लोग तब तक ले सकते हो, तब तक आप लोग उसका यूज़ कर सकते हो जब तक आपका एग्जाम ना हो जाए, ठीक है, तब तक आपके पास वो चीज़ रहेगा, ठीक है। यानी कि एग्जाम दो महीना बाद हो, तीन महीना बाद हो, चार महीना बाद हो, जब भी हो आपके पास वो चीज़ रहेगा। आप आराम से आओ, एग्जाम के रात में बैठे हुए हो, आराम से आओ, नोट्स को रिवाइज करो, आराम से पढ़ो, ठीक है। मतलब आपको बिल्कुल ही टेंशन नहीं लेना है कि अब मेरा पढ़ाई कैसे होगा, वो सारा कुछ आपको मेरे ऊपर छोड़ देना है, ठीक है। बस आपको सिर्फ यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ देकर वो कोर्स को इनरोल करना है, ठीक है। अब कोर्स को इनरोल कैसे करना है ये मैं आपको बता देता हूं, और इसके लिए मेरे को जाना होगा वेबसाइट पे। तो मैं आपको लेके चलता हूं यहां से डायरेक्ट वेबसाइट पे। तो हम आ चुके हैं यहाँ पे वेबसाइट पे, और वेबसाइट क्या है, वेबसाइट सिंपल सा ConceptEra डॉट इन, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको लिंक मिल जाएगा आई कार्ड पे, आई बटन पे मिल जाएगा, आपको लिंक मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में, कहीं पे भी आप जाकर, या फिर आप नाम भी याद कर लो ConceptEra डॉट इन, ठीक है, सिर्फ ये लिखना है, आ जाएगा। ये आपको पता है, आप इसके फैमिलियर हो, आप पहले भी बहुत बार विजिट कर चुके हो वेबसाइट। I know कि आप लोगों ने बहुत बार विजिट किया और बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया इस वेबसाइट को। मैं यहाँ पे बैकएंड में देखता रहता हूँ कि कितने बंदे आ रहे हैं, कौन आ रहे हैं, कितने स्टूडेंट्स आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप आओगे तो यहाँ पे देखो अगेन ये दो चीज़ जो है वो एक्स्ट्रा यहाँ पे ऐड हुआ है, जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रहा था कि दो एक्स्ट्रा चीज़ यहाँ पे ऐड हुआ है वेबसाइट में, ठीक है। एक यहाँ पे my account का चीज़ है, माई अकाउंट का पेज आपको एक्स्ट्रा my account का आ, क्या कहते हैं यहाँ पे लोगो दिख रहा होगा आपको, और एक कोर्सेस का लोगो दिख रहा होगा आपको, ठीक है। अगर आप ऑलरेडी कोर्स को बाई कर लेते हो, अगर आप ऑलरेडी कोर्स में इनरोल हो जाते हो, तो आपको सिंपली क्या करना होगा, आपको सिंपली यहाँ पे my account पे क्लिक करना होगा, और आप जैसे ही my account पे क्लिक करोगे तो आपका एक अपना अलग से पेज ओपन हो जाएगा, जो कि अभी ओपन नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे मैंने कोर्स बाई नहीं किया। अगर आप कोर्स बाई करोगे तो आपसे ये नहीं बोलेगा कि ईमेल एड्रेस डालिए और पासवर्ड डालिए, ठीक है। और अगर आपसे बोला भी ईमेल एड्रेस डालिए और पासवर्ड डालिए तो आपको अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड पता होगा, क्योंकि जब आप अकाउंट बनाओगे, जैसे कि लेट से कि मेरे पास नहीं अकाउंट, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया क्रिएट न्यू अकाउंट, ठीक है, यानी कि एक नया अकाउंट बनाइए मेरे लिए, तो आपको ये पेज खुल जाएगा। अपना पहला नाम डालना है, अपना लास्ट नेम, यूजर नेम डालना है, ईमेल आईडी और पासवर्ड, और कंफर्म करके रजिस्टर कर देना है, ठीक है। और यहाँ से अपना आपका एक अलग अलग पेज बन जाएगा, आप आराम से उस पेज पे जाओ और वहाँ पे आपको सारा कुछ दिखेगा, आपने कित कौन से कोर्स में इनरोल किया है, क्या किया है, नहीं किया है, वो सारा कुछ आपको वहाँ पे दिखेगा। आपका कितना सिलेबस कंप्लीट हुआ है, कितना सिलेबस बाकी है, ये सारा का सारा कुछ आपको वहां दिखेगा, कितना क्विज आपने अटेम्प्ट किया है, कितना क्विज का आंसर आपने गलत दिया और कितना का आपने सही दिया है, ठीक है, वो सारा कुछ आपको वहां पे दिख जाएगा। ना बात करते हैं कि भैया कोर्स मेरे को तो बाई करना है किसी भी तरीके से, क्योंकि मेरे को 20 दिन में जो है वो कंप्लीट करके ही रहना है और इस बार तो बस कुछ भी हो जाए बस कंप्लीट करना ही करना है। That means के आपको सिंपली यहाँ पे कोर्स पे क्लिक करना होगा। फोन पे भी आपको कोर्स दिख रहा होगा, आपको सिंपली यहाँ पे कोर्स, कोर्स पे क्लिक करना होगा और जैसे ही आप कोर्स पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे दो पेज, आपको दो कोर्सेज दिख जाएगा। एक कोर्स ये होगा complete WBBSE geography in 10 days new syllabus 2021, और यहाँ पे होगा complete history syllabus in 10 days Madhyamik 2021 new syllabus, ठीक है। तो दो कोर्सेज आपको यहाँ पे दिख रहा है, एक कंप्लीट Geography के लिए और एक कंप्लीट History के लिए, ठीक है। अब आपको करना क्या है ये आप समझ लो। यहाँ पे अगर आपको दोनों में से कोई एक कोर्स बाई करना है तो आपको सिंपली यहाँ पे ऐड टू कार्ट का, ऐड टू बास्केट का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली आपको यहाँ पे ऐड टू बास्केट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड टू बास्केट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। अब अगर आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही अगर बाई करना है, लेट से कि मेरे को सिर्फ और सिर्फ Geography चाहिए, तो आप सिंपली यहाँ पे Geography का ही काम करके आप जा सकते हो यहाँ से, ठीक है। यानी कि आप Geography बाई करोगे, लेकिन लेट से कि आपको दोनों चाहिए ताकि आप सिर्फ और सिर्फ 1200 में ही आप दोनों को लिपटा दो और दोनों को कंप्लीट कर लो 20 डेज में, तो आपको यहाँ पे कंटिन्यूड शॉपिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, आप इस पर क्लिक करोगे कंटिन्यू शॉपिंग, ठीक है। और आप अगेन यहाँ पे आ जाओगे। अभी आपने किसको ऐड किया था, अभी आपने Geography को ऐड किया था बास्केट में, अब आप ऐड कर लो बास्केट में History को। और जैसे ही आपने History को अब बास्केट में ऐड कर लिया है, वैसे क्या होगा, आप यहाँ पे आओगे तो आपको दो दिखेगा, एक आपको यहाँ पे दिख रहा है Geography और एक आपको यहाँ पे दिख रहा है History, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दो दो चीज दिख रहा है, History और Geography, और दोनों का यहाँ पे सब टोटल मिला जुला के कितना हो रहा है, 1598 रुपीस हो रहा है। और ये जो प्राइस है ये मैं आपको बता दूं, इन दोनों का प्राइस जो आपको दिख रहा है ये विद इन ट्वेंटी थ्री डेज के लिए, यानी कि आज, कल और परसों के लिए। अब यहाँ पे बात करते हैं कि भैया आपने तो बोला था 1299 बट यहाँ तो 1598 दिख रहा है, तो क्या करना है। तो यहाँ पे देखिए एक अप्लाई कूपन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको कूपन कोड फिल करना है, अपना कूपन कोड डालना है। क्या कूपन कोड डालना है भैया ये बता दीजिए। तो कूपन कोड आपको जो डालना है वो मैं यहाँ पे आपको शो कर देता हूँ। कूपन कोड आपको यहाँ पे डालना है 20 डेज लेफ्ट, ठीक है, अच्छे से देख लो, 20 डेज लेफ्ट, सिर्फ आपको ये डालना है, ये देख लो अच्छे से, 20 डेज लेफ्ट, ये वाला अच्छे से आप स्क्रीनशॉट कर लो या फिर मैं वहां पे आपको एक बार लिख देता हूं ताकि आप इसको वहां पे देख पाओ, ठीक है। Now again हम लोग वापस से अपने आ, उसी जगह पे आ जाते हैं जहां पे हम लोगों ने लेफ्ट किया था। तो हमें क्या करना है, कूपन कोड में सिंपली लिखना है 20 डेज लेफ्ट, 20 डेज लेफ्ट लिखना है बस, ठीक है, ओके। मैंने जैसे 20 डेज लेफ्ट लिखा, यहाँ पे मैंने लिखा अप्लाई कूपन, यानी कि कूपन को मैं अप्लाई करना चाहता हूँ। अब जैसे ही यहाँ पे अप्लाई कूपन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो आपको टोटल कितना दिखा रहा है, 1200 रुपीज टोटल हो रहा है। आप यहाँ पे प्रोसीड टू चेकआउट करो, आप डायरेक्ट दूसरे पेज पे चले जाओगे और यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना होगा, यहाँ पे आपको अपना डिटेल भरना होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, यहाँ पे हाउस और यहाँ पे जो भी डिटेल है वो आपको सिंपली भर देना है। यहाँ पे फोन नंबर और ये जो ईमेल आपको दिख रहा है, ठीक है, और ये जो पासवर्ड आपको दिख रहा है, अच्छे से देख लो, एक ईमेल है और एक पासवर्ड है। क्या क्या है भैया, एक आपके लिए यहाँ पे ईमेल है और एक पासवर्ड है। ये दोनों चीज को आपको अच्छे से याद रखना होगा, ये पासवर्ड और ये ईमेल, ठीक है। यही वो दो चीज होगा जिससे कि आप कभी भी चाहो तो आप आराम से आकर यहाँ पे इनरोल कर सकते हो, ठीक है। देख लो एक बार अच्छे से, ये रहा आपका पासवर्ड का सेक्शन, यानी कि यहाँ पे आपको पासवर्ड क्रिएट करना है और यहाँ पे आपको ईमेल क्रिएट करना है, ठीक है। तो ये दो जगह आपको दिख रहा है। ओके, आई होप सो कि आपको दिख गया होगा। ये दो चीज आपको अच्छे से याद रखना है और बात खत्म। और उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, सारा डिटेल आपको यहाँ पे भर देना है और भरने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है प्लेस ऑर्डर, ठीक है। ओके, तो मैंने यहाँ पे लॉग इन कर लिया, सारा कुछ हो गया है। अब सिंपली यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे मैं क्लिक करूंगा। जैसे ही मैंने यहाँ पे प्लेस ऑर्डर पे क्लिक किया है, वैसे ही मेरे सामने एक पेमेंट का क्या बोलते हैं ओपन हो जाएगा और वहां पे यहाँ पे मैं सिंपली पे कर सकता हूँ। आपको यहाँ पे कुछ क्लिक नहीं करना होगा, अपने आप यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आपको पॉपअप हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपका फाइनल स्टेप होता है, आप यहाँ पे चूज कर लो कि आपको किस चीज से पे करना है, आपको नेट बैंकिंग के थ्रू पे करना है या फिर आपको कार्ड के थ्रू पे करना है या फिर आपको यूपीआई के थ्रू पे करना है या फिर वॉलेट के थ्रू या फिर ईएमआई के थ्रू, जैसे आपको पे करना है आप वैसे पे करो, सारा पेमेंट मेथड यहाँ पे एक्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है। आपने जैसी पेमेंट कर दिया, पेमेंट करने के बाद आपका ऑर्डर जो है वो हमारे पास नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आपने ऑर्डर किया। यहाँ से जैसे ही मैं आपको कंफर्म करूंगा, आप सिंपली क्या करोगे, यहाँ पे माई अकाउंट के पेज पे क्लिक करोगे, ठीक है। एंड जैसे ही आप माई अकाउंट पे क्लिक करोगे तो फिर आपके सामने एक अकाउंट ओपन हो जाएगा और जो होगा ये अकाउंट, ठीक है। यहाँ पे लिखा है हाउडी Saqlain, that means के how do you do Saqlain. और ये हमारा डैशबोर्ड है, यहाँ पे प्रोफाइल, यहाँ पे इनरोल्ड कोर्सेज, यानी जो जो कोर्स यहाँ पे ऑलरेडी मैंने बाई कर रखा है उसके बारे में यहाँ पे बताएगा। तो जैसे ही मैंने इनरोल्ड कोर्स पे यहाँ क्लिक किया, देखो यहाँ पे ये कोर्स है, ये मैंने जीरो परसेंट कंप्लीट किया, यानी कि इस कोर्स को मैंने थोड़ा सा भी नहीं पढ़ा है। और ये कोर्स है देखो तो ये कोर्स को मैंने थर्टी वन परसेंट कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे देखो माई क्विज अटेम्प्ट के बारे में दिखाया जा रहा है, मैं जैसे ही क्लिक करूंगा माई क्विज अटेम्प्ट्स में, यहाँ पे देखो बता रहा है कि आपने एक क्विज अटेम्प्ट किया था इस चैप्टर के नाम से और इसका आंसर आपने सात सही दिया था, तीन गलत दिया था आपने और सात पॉइंट आपको मिला है, सत्तर परसेंट आपने अर्न किया और रिजल्ट आपका क्या है, फेल है। डिटेल पे क्लिक करते ही आपको सारा कुछ यहाँ पे डिटेल मिल जाए। खैर ये सारा चीज मैं आपको कोर्स के दौरान भी अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा ताकि आपको यहाँ पे कोर्स परचेस करने के बाद कोई फेस ना करना पड़े कोई प्रॉब्लम, ठीक है। और अगर आपको कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम होता है इस पूरे प्रोसेस के दौरान, ठीक है, कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम अगर आपको होता है इस पूरे प्रोसेस के दौरान, तो फिर मैं हूं, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको नंबर आई थिंक सो पता होगा और नंबर नहीं पता है तो आपको नीचे नंबर दिख जाएगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको नंबर मैं कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड कर दूंगा।
तो आई थिंक सो कि आप लोग सब रेडी होंगे विद इन ट्वेंटी डेज में पूरा का पूरा History और Geography का सिलेबस कंप्लीट करने के लिए। तो ओके, फिर हम लोग मिलते हैं डायरेक्ट कोर्स में। पहले दिन हम लोग मिलते हैं History और Geography का कोर्स में। ओके दिन उम्मीद करता हूं कि हमारी मुलाकात होगी फिर डायरेक्ट कोर्स में, यानी कि पहली क्लास में फिर हमारी मुलाकात होगी डायरेक्ट वेबसाइट पे, ठीक है। तो आज के वीडियो को हम लोग यहीं पे खत्म करते हैं। आई होप सो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और आप लोगों को अब पता चल गया होगा कि सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को ट्वेल्व हंड्रेड पे करके पूरा का पूरा History एंड Geography जो है विद इन ट्वेंटी डेज कंप्लीट कर लेना है। और ये पूरा का पूरा सीरियस अगर आप हो तो आप आना और मैं आपको गारंटी दूंगा इस बात का कि आपका विद इन ट्वेंटी डेज में कंप्लीट करवा कर रहूंगा, और वो भी पूरा टेस्ट वेस्ट के साथ, पूरा डाउट वगैरह आपको अगर एक्स्ट्रा पूछना हो तो उसके लिए तो एक्स्ट्रा क्लासेस चलेगा ही, बट जो मेन सिलेबस है वो विद इन ट्वेंटी डेज कंप्लीट करवा दूंगा। ओके, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक और बात मेरे को कहना था कि मैं अब यहाँ पे सिमिलैरिटी चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूँ, तो आप लोग यहाँ पे रेडी रहना। वहाँ पे आप History Geography का कोर्स करना और यहाँ पे आपको बेसिकली मैथ का स्टार्ट होगा, सिमिलैरिटी जो भी न्यू क्या कहते हैं न्यू सिलेबस जिस तरीके से आए उस तरीके से maths हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं, क्योंकि लगभग लगभग हमारा फिजिकल साइंस पूरा कंप्लीट है, लाइफ साइंस भी लगभग लगभग पूरा कंप्लीट है न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, थोड़ा बहुत बचा हुआ है, बचा तो हमारे पास मैथ है जो कि हम लोग ट्राई करेंगे जितना जल्दी से जल्दी हो सके हमारा कंप्लीट हो जाए। तो सिमिलैरिटी आएगा, उसके बाद एप्लीकेशन में ट्राई करूंगा क्योंकि एप्लीकेशन से बहुत सारे स्टूडेंट्स को डर लगता है, ठीक है। तो फिर इसके बारे में हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखना और फिर मैं उम्मीद करता हूं कि मैं मिलूंगा आपसे फिर कोर्स पे, डायरेक्ट अपने वेबसाइट पे मिलूंगा मैं आपसे फर्स्ट डे में। Okay, thank you.